अगर तुम गौर करो तो हर हर किस्म का रिश्ता, चाहे वो बाप बेटे का रिश्ता ही क्यों ना हो, माँ बेटे का रिश्ता ही क्यों ना हो, सबसे करीबी रिश्तों की बात कर रहा हूँ, उनकी उनकी एग्जाम्पल दे रहा हूँ। रिश्ते आखिरकार कहीं ना कहीं आ, सिर्फ़ बातों पर ही तो जुड़े होते हैं, है ना? बाप बेटा भी है, उन पर कोई चेन थोड़ी बंधी हुई है कि ये इसका बाप है, ये इसका बेटा है। कितने बाप अपने बेटों को छोड़कर चले जाते हैं, कितने बेटे अपने बाप को छोड़कर चले जाते हैं। कोई भी रिश्ता ऐसा नहीं है जो रिश्ता किस कहीं किसी आसमानी ताकत से एक दूसरे को जोड़कर रखता है। कोई रिश्ता ऐसा नहीं है जो जो भगवान ने बनाकर तुम्हें दिया है उसका तुम मतलब कुछ वो उसको छोड़ ही नहीं सकते, ऐसा नहीं है। हर चीज, हर रिश्ता, बाकी चीजों की बात तो हम यहाँ कर ही नहीं रहे, हम इंसानों की बात कर रहे हैं। वो टिका है कि तुम, है ना, तुम नौकरी मांगने जाते हो तो वो क्या करता है, मतलब जो नौकरी देने वाला वो तुम्हें कह देता है आ जाओ, उसने बोल दिया, है ना। लड़का लड़की को प्रपोज करता है, लड़की आगे से हाँ कह देती है, वो हाँ ही कहती है ना, वो कोई तुम्हें नारियल थोड़ी देती है ऊपर सिंदूर डालकर, या फिर कोई चेन थोड़ी तुम्हारे गले में डाल लेती है कि ठीक है आज से तुम मेरे बॉयफ्रेंड हो। इंसान के जीवन में सबसे महत्वपूर्ण चीज है उसके द्वारा बोला गया शब्द। मुझसे बहुत पहले किसी ने पूछा था कि इंसान की जिंदगी में सबसे इंपॉर्टेंट चीज कौन सी है। उसका जवाब है, हर इंसान की जिंदगी में जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है वो है शब्द। केवल शब्द ही एक ऐसी चीज है जो वो इस ब्रह्मांड को दे सकता है, नहीं तो इस ब्रह्मांड में सब कुछ पहले से ही मौजूद है। तुम जब भी कुछ बोलते हो तो वो जो शब्द तुम्हारे मुँह में पैदा होता है वो मुँह से निकलता है और इस ब्रह्मांड में तैरने लगता है। ठीक है ना भाई साहब? यहाँ क्या है, आप जो भी बोलते हैं, ठीक है ना, आपके मुँह से कुछ निकला, वैसे तो ब्रह्मांड में हर एक चीज पहले से मौजूद है, पानी, पत्थर। अगर तुम्हें लकड़ी दे दो, तुम कहो ये कुर्सी मैंने बनाई है, कुर्सी तुमने पैदा नहीं की है। तुमने क्या किया है, लकड़ी को काट कर उसको एक शेप दी है। तुमने घड़ा पैदा नहीं किया है, तुमने मिट्टी को एक शेप दी है। तुम कुछ भी ऐसा नहीं है इस पृथ्वी पर जो तुम पैदा करते हो या तुम बना सकते हो। तुम जो भी बोलते हो तुम उसे पैदा करते हो। वो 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 शब्द तुम्हारे मुँह में पैदा हुआ है, तुम्हारे मुँह से निकलकर वो ब्रह्मांड में तैर रहा है और ये हमेशा हमेशा के लिए ब्रह्मांड में तैरता रहे। तुमने जो भी बोल दिया, जैसा भी बोल दिया, जब भी बोल दिया, वो हमेशा के लिए वहाँ है, उसे कोई नष्ट नहीं कर पाएगा, ना आग जला पाएगी, ना पानी डुबो पाएगा, ना ना ही कोई शस्त्र काट पाएगा। तुम्हारे मुँह से निकला हर शब्द अमर है। बचपन में बच्चे बहुत सारी बातें करते, कुछ भी बोलते चले जाते हैं, लेकिन बड़े होने पर वो सीखते हैं कि उनके द्वारा कही गई बातों की कीमत है। लेकिन यहाँ दुनिया में ऐसे भी बहुत से लोग हैं जो बड़े होकर भी कुछ भी बोलते रहते हैं, उनका बचपन खत्म ही नहीं होता, वो बड़े ही नहीं होते, वो जुबान की कीमत को समझ ही नहीं पाते। कहीं पर कोई भी वादा करते हैं और भूल जाते हैं या फिर जानबूझकर परवाह नहीं करते। देखो, मैं उन्हें गलत नहीं कह रहा हूं, ये उनकी स्वतंत्रता है। कुछ लोग कहते हैं मैं ऐसा ही हूं, मैं कुछ भी बोलता हूं, मेरे को नहीं परवाह है, वो उनकी मर्जी है। लेकिन अगर तुम जिम्मेदारी के साथ जीना चाहते हो, कामयाबी के शिखर तक पहुँचना चाहते हो, जीवन का सुख भोगना चाहते हो, सम्राट बनना चाहते हो, तो अपने शब्दों की कीमत को बढ़ाना होगा। हर रिश्ता किस पर टिका होता है? हर रिश्ता टिका होता है वचन पर। शादी में सात वचन होते हैं, कई कई जगह पर बहुत सारी चीजें होती हैं, हर कहीं वचन की वैल्यू है। वादा करते हैं दो पति पत्नी आपस में, वो अजनबी लोग हैं, उनका कोई रिश्ता उन्हें नहीं बाँध सकता, लेकिन वो किस चीज को ईश्वर मानकर एक दूसरे के रिश्ते को स्वीकार करते हैं या एक दूसरे के साथ रहना स्वीकार करते हैं, सारी जिम्मेदारियाँ स्वीकार करते हैं, वो है वचन। जब पति ने पत्नी को वचन दिया कि मैं तुम्हारे अलावा किसी की तरफ नहीं देखूँगा, तो वो उस वचन के लिए सारी जिंदगी उसके साथ रहती। इससे बड़ी क्या चीज होगी? और कोई चीज नहीं है, पैसा नहीं है, खूबसूरती कुछ नहीं होती। खूबसूरत से खूबसूरत औरत तुम्हें तीन दिन, शादी के तीन दिन रहो, तीन दिन रहो उसके साथ, तो तुम्हें बिल्कुल वैसी लगने लगेगी जैसे बाकी लड़कियाँ लगती हैं। उसकी सारी वो रंग रंगत तुम्हें पता लग जाएगा जैसी भी है, तुम कहोगे हाँ अच्छी है, लेकिन अब हो गया ना।
वचन, शब्द। चरित्र निर्माण में ऐसा कोई भी गुण नहीं है जो अकेला विकास कर सके। समझ रहे हो? एक इंसान है, ओके, एक इंसान के चरित्र निर्माण में कोई अकेला गुण काम नहीं करता, बहुत सारे गुण काम करते हैं, लेकिन सभी के सभी गुण किसके साथ जुड़े हुए हैं? उसकी, उसके द्वारा बोले गए शब्दों के साथ जुड़े हुए हैं। शब्द का इंसान के पूरे व्यक्तित्व, पूरे चरित्र, पूरे जीवन से लेना देना होता है। जैसा तुमने अक्सर देखा होगा, कुछ लोग यूँ ही कह देते हैं कि भाई मैं पाँच मिनट में तेरे घर में पहुँच रहा हूँ, है ना। वो अभी अपने बिस्तर में लेटे होते हैं, उनके लिए अपने शब्दों की कोई कीमत नहीं है, समय की कोई कीमत नहीं है। उन्हें फर्क नहीं पड़ता कि उनके दोस्त का घर उनके घर से तीस मिनट की दूरी पर है, वो पाँच मिनट में वहाँ पहुँच ही नहीं सकते, पर वो बोल देते हैं। देखो दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं, एक होते हैं गरीब सोच वाले, ठीक है, एक होते हैं गरीब सोच वाले, एक होते हैं अमीर सोच वाले। ये दोनों बड़े इंपॉर्टेंट शब्द हैं, बार बार आएँगे, बार बार आएँगे। पूरी दुनिया इन दो तरह के लोगों में बटी हुई है। बात यहाँ पैसों की नहीं है, यहाँ बहुत से अमीर लोग हैं जिनकी सोच गरीबों वाली है, और यहाँ पर ऐसे बहुत से गरीब लोग हैं जिनकी सोच अमीरों वाली है। और उसका पता कहाँ से चलता है? उनकी भाषा से, उनके बात करने के लहजे से, उनके शब्दों से। गरीबों में चलता है पाँच मिनट बोलकर पचास मिनट में आओ, लेकिन अमीरों में ऐसा नहीं चलता। तुम्हें गरीबों की तरह जीना है या अमीरों की तरह? तुम्हें अपने दिमाग में हर समय एक एक्सरसाइज करते रहना चाहिए कि तुम्हें किसी जगह पर पहुँचने के लिए कितना समय लगता है। हर हर समय तुम्हारे दिमाग में ये एक्सरसाइज चलती रहनी चाहिए। ये कैलकुलेशन तुम्हारे दिमाग में 24 घंटे चलती रहनी चाहिए। चाय बनाने में कितना समय लगता है, राशन की दुकान तक आने जाने में कितना समय लगता है, तुम नहाने में कितने मिनट लगाते हो, खाना खाने में कुल कितना समय लेते हो। तुम्हें पता होना चाहिए कि किसी भी देश की शारीरिक और मानसिक ट्रेनिंग के तौर पर उस देश के फौजियों को सबसे बेहतरीन ट्रेनिंग दी जाती है। कोई भी देश वर्ल्ड की सबसे हाईएस्ट क्वालिटी की ट्रेनिंग जिसे देता है, कोई भी देश, चाहे कितना भी गरीब हो। ऐसा नहीं है कि फौजियों से अच्छी ट्रेनिंग वो प्राइवेट स्कूल वाला दे रहा है, नहीं, सबसे ऊपर होती है फौज।
इसलिए हम लोग देखते हैं कि फौजी ज़ुबान और वक्त के बड़े पक्के होते हैं। मेरे पिताजी भी एक फौजी रह चुके हैं और मैंने जीवन भर उनमें ये दो क्वालिटीज देखी हैं और उनसे सीखी हैं। तुम्हें पता होना चाहिए कि तुम्हारे शरीर में कितनी ताकत है। तुम दो बाल्टी पानी उठाकर दस सीढ़ियाँ कितनी देर में चढ़ते हो? अगर तुम्हें यही नहीं पता, ये छोटी मोटी कैलकुलेशन ही नहीं पता तुम्हें। तुम्हें हर चीज़ पता होना चाहिए कि मेरे चलने की स्पीड कितनी है, दौड़ने की कितनी है और थकने की कितनी है और मैं कितना वज़न उठा सकता हूँ, मैं कितना प्रेशर ले सकता हूँ, मैं कब डिसीज़न ले सकता हूँ। जैसे जैसे तुम अपनी शक्ति और समय का सही अंदाज़ा लगाने लगते हो, वैसे वैसे तुम ड्यूरेशन को लेकर एक्यूरेट होते चले जाते हो। तुम किसी काम को करने में लगने वाले समय का बिल्कुल ठीक ठीक अंदाज़ा लगा लेते हो। जिस दिन तुमने अपने दोस्त को कहा ना कि भाई मैं 38 मिनट में तेरे पास पहुँच रहा हूँ, मैं 38 मिनट में तेरे घर पहुँच जाऊँगा, उस दिन समझो तुमने सम्राटों की पहली अदा सीख ली। शब्द और समय का बेहतरीन तालमेल, इसी घटना को वचन कहते हैं। इसी घटना को वचन कहते हैं। किस घटना को वचन कहते हैं? समय और शब्दों का बेहतरीन तालमेल। समय और शब्द। ये आदत तुम्हें बचपन से ही डाल लेनी चाहिए। बड़ी बड़ी कंपनियाँ बनाने वाले बड़े बड़े व्यापारी अपने वचनों के दम पर ही सम्राट के सिंहासन पर बैठे हैं। बड़ी बड़ी अदालतें इंसान की गवाही पर ही फैसले लेती हैं। बड़े बड़े नेता अपने वचनों को सच साबित करने में लगे हुए हैं। वचन को समझने के लिए तुम्हें शब्द और समय को समझना होगा। तुम जो भी शब्द बोलते हो, ठीक है, शब्द मतलब होता है वर्ड, अगर कुछ लोगों को, तुमने जो शब्द बोल दिया तुम वो शब्द बन जाते हो। तुम्हारे मुँह से निकला शब्द तुम्हारी पहचान है, वो तुम हो, वो तुम्हारी ज़िम्मेदारी है, तुमने इसे जन्म दिया है। तुम मर जाओगे लेकिन ये हमेशा हमेशा के लिए यहीं इसी ब्रह्मांड में तैरता रहेगा। तुम्हें वही बोलना है जो तुम करोगे और तुम्हें वही करना है जो तुमने कहा था। तुम्हें अपने अपनी बात को लेकर इतना स्ट्रांग होना पड़ेगा।
तुम्हें यह मुश्किल लग रहा है? हाँ ये मुश्किल है, ये बहुत मुश्किल है। क्या कहा? तुमसे ना हो पाएगा तो दूर रहो मुझसे। ये खेल तुम्हारे बस का नहीं है। मेरे पास राजकुमार आते हैं, मैं उन्हें सम्राट बनने की ट्रेनिंग देता हूँ। अगर तुमसे ये बर्दाश्त नहीं होता तो दूर हटो। मैं तुम्हें कम बोलने को नहीं कह रहा हूँ, जितना मर्ज़ी बोलो, सारा दिन बोलो, महान लीडर दिन रात बोलते हैं, बातों द्वारा ही वो अपनी टीम के साथ कम्युनिकेट कर पाते हैं। बोलो जितना मर्ज़ी, लेकिन तुम्हारा हर वाक्य एक वचन होना चाहिए, पत्थर पर लकीर। और ऐसा इंसान बनने के लिए तुम्हें बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, उसके लिए तुम्हें बड़ा ईमानदार होना पड़ेगा। फालतू के दोस्त और गर्लफ्रेंड्स को छोड़ना पड़ेगा, या यूँ कह लो कि पीछा छुड़ाना पड़ेगा। कुछ भी बोलकर भगाओ उनको। बचपन खत्म, लड़की वड़की छोड़ो, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड छोड़ो, सीरियस हो जाओ। बिना ईमानदारी के तुम कुछ नहीं कर सकते, ऐसा कुछ नहीं है। इस दुनिया में बिना ईमानदारी के कुछ नहीं होता। फ़िल्मों में वैसे ही दिखाते हैं भाई, मुझे बार बार कहना पड़ता है, इतनी बार तो कहने की ज़रूरत भी नहीं होनी चाहिए। वो एंटरटेनमेंट ऐसे दिखा रहे हो। Honesty is the best policy सच बोलकर ही तुम आगे बढ़ पाओगे, झूठ और बेईमानी तुम्हें यही उलझा कर रखेगी। और वचन देना कोई बच्चों का खेल नहीं है। ऐसा नहीं है कि तुम्हें गुस्सा चढ़ा हो, कि जोश चढ़ा हो, कि गलती से तुम्हारे मुँह से निकल गया इसलिए तुम अपने मुँह से निकली हुई बात को किसी ना किसी तरह पूरा करके दिखाओगे। यहाँ जिद और अहंकार से बात नहीं बनेगी। लेकिन हम देखते हैं सारी दुनिया एक दूसरे को हर रोज लाखों वादे कर रही है, वचन दे रही है। ना वचन देने वाले को परवाह है, ना सुनने वाला कोई यकीन कर रहा है। तुम कहीं भी चले जाओ, दो लोग, दो लोगों की बातें सुनो, वो दोनों एक दूसरे को प्रॉमिस पे प्रॉमिस कर रहे हैं, लेकिन दोनों यकीन नहीं करते। सारी दुनिया बिना सोचे समझे बोलती जा रही है, कोई किसी पे यकीन नहीं करता। हाँ, बाद में नाटक करते हैं कि मैंने यकीन किया था, है ना। <laughs> यकीन से खाली इस दुनिया में तुम्हें अपनी पहचान एक ऐसे इंसान के रूप में बनानी है जो बाकियों जैसा नहीं है। तुम जो कहते हो वो पहले भी कई बार कर चुके होते हो, तब उस बात को वचन माना जाए। ऐसा नहीं कि कोई काम तुम पहली बार ही ज़िंदगी में करने लगे और है ना, तुम्हें आरी और हथौड़ा पकड़ा दो और तुमको मैं वचन देता हूँ कि मैं इस पेड़ को काट के कुर्सी बना के दिखाऊँगा, तुम नहीं बना पाओगे। इसलिए नहीं कि तुमने वचन दिया, तुम वही वचन दे सकते हो जो करने में तुम एक्सपर्ट हो।
तुम कोई भी वचन देते हो, उससे पहले सोचने के लिए जितना समय चाहिए ले लो। सभी ऑप्शंस के बारे में सोचो, क्या तुम इतनी मेहनत कर पाओगे, इतना समय दे पाओगे? शादी क्या है, रिश्ता क्या है, एक वचन पर टिकी हुई चीज। और वचन क्या है? शब्द और समय का तालमेल। तुम्हें अपने फैसले बेहतरीन करने हैं, उसके लिए चीजें सीखो। जैसे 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 एक ट्रिक है, मैं तुम्हें सिखाता हूं कि खुद को आदत डालो कि मैं हर फैसले को 24 घंटे का टाइम तो जरूर दूं। तुम कोई भी फैसला लेना चाहते हो, जिंदगी का कोई भी फैसला, जैसे एक नई कंपनी शुरू करना या बच्चा पैदा करना या है ना किसी किसी नए प्रोजेक्ट को शुरू करना, जैसे अनाथ आश्रम खोलना या चिड़ियाघर खोलना, क्योंकि तुम्हें पंछियों की और जानवरों की फिक्र है। ऐसे डिसीजन कोई भी लेने हैं तो खुद को, मतलब मैं तो बहुत बड़े बड़े डिसीजन पर बोल रहा हूँ, तुम्हें छोटे से छोटे डिसीजन पर भी यही फॉर्मूला ट्राई करना है। कौन सा? मैं हर डिसीजन को 24 घंटे का टाइम तो जरूर। इससे क्या होता है, मान लो 25 तारीख है किसी भी महीने की, वो तुमको उस दिन तक ये डेडलाइन है, अब डेडलाइन तुम्हारी आंखों के सामने है, तो मैं इससे पहले डिसीजन लूंगा, 25 तारीख से पहले डिसीजन लूंगा और उस डिसीजन को 24 घंटे तक पेंडिंग रखूंगा। ये है 24 घंटे। मतलब ऐसा नहीं कि 24 घंटे सोचूंगा, सोचो 10 दिन, सोचो 20 दिन, लेकिन जिस दिन तुमने फैसला ले लिया कि हाँ मैं ये काम करूंगा, यस, ऑफ कोर्स यस में ही आदमी सोचेगा, नो करके क्यों सोचेगा। यस करने के बाद उसे 24 आवर का टाइम दो, उसे पड़ा रहने दो, क्योंकि बहुत सारी चीजें होती हैं जो दिमाग बाद बार में बाद में पॉपअप करता है, उछाल उछाल कर फेंकता है, उसके लिए वो 24 घंटे लेता है। ये दिमाग के काम करने का तरीका है, इसलिए उसको 24 घंटे देने ही पड़ेंगे, उससे कम करोगे फायदा नहीं है। तो 24 घंटे उसने लेने ही लेने। यहां एक चीज गौर करो, एक चीज गौर करो, मैंने तुम्हें क्या कहा, समय और शब्द, बोल मैं शब्द पर रहा हूं, मैं सिर्फ शब्द पर बोल रहा हूं, समय पर मैं कुछ नहीं बोल रहा। आगे भी मैं समय पर कुछ नहीं बोलूंगा, समय तो खुद ब खुद अपने आप बीच में रस की तरह बहता है। समय पर क्या बोलना है, बोल मैं शब्द पर रहा हूं, लेकिन तुम्हें बीच बीच में समय भी समझ में आ रहा है। तुम्हें अपना पूरा ध्यान, अपना पूरा फोकस अपने शब्दों पर लाना है। जाहिर सी बात है तुम कम बोलने लगोगे, तुम चौकन्ने हो जाओगे, सोचने में ज्यादा समय लगाओगे, तुम्हारे अंदर कम समय में ज्यादा इफेक्टिव बात बोलने की क्वालिटी डेवलप होगी।
दुनिया भर में प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, जिसमें किसी डिप्लोमेट या सेलिब्रिटी के की इंटरव्यू ली जा रही होती है, लेकिन तुमने देखा है कि जो प्रेस रिपोर्टर हैं वो उस डिप्लोमेट को या उस सेलिब्रिटी को उकसाते हैं, उसे छेड़ते हैं, उसे अपने तरीके से चलाने, उसके दिमाग को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, उसे थोड़ी ऐसी बात कहते हैं जिससे वो उसको परेशानी हो। कच्चे खिलाड़ी या खबरों में छाए रहने वाले जल्दी ही इस सोच समझ कर बोलने वाले स्टाइल को छोड़कर मन में जो आए बोलने लगते हैं। <laughs> है ना, वो छेड़ते इसलिए। मीडिया के सामने बैठकर अपनी ज़ुबान को दिल के हवाले कर देना बड़ी ही बेवकूफ़ी भरी हरकत होगी। समय का ध्यान रखना चाहिए कि तुम क्या काम कर रहे हो, कहाँ बैठे हो, किसके सामने बैठे हो। समय सबके लिए एक जैसा नहीं होता अलग अलग इंसान पर समय अलग अलग प्रभाव डालता है। गुरु के पास बैठकर तुम समय को समझ सकते हो, और कोई तरीका नहीं है समय को समझने। फॉर्मूले को समझो। सही समय पर सही बात कहने वाला इंसान ही आगे बढ़ता है। सही समय पर सही बात कहने वाला इंसान ही आगे बढ़ता है। समय की ही सारी कीमत है। तुम समय निकलने दे रहे हो तो वो वो कभी वापस नहीं आएगा, वो कभी उसका कोई इलाज नहीं है। जरा सी गड़बड़ हो जाए तो इंसान समय के चक्र में फंस जाता है। समय का चक्र समझते हो ना? समय का चक्र क्या होता है? समय के चक्र में फंसने का मतलब जानते हो कि कि तुम बार बार किसी एक काम को ही दोहराते चले जा रहे हो, जैसे जैसे नशेड़ी करता है है ना, वो वो जैसे शराबी हो गया, और भी होते वो रोज सोचते हैं कि मैं नहीं पीऊँगा, रोज सुबह उठ के कसम खाते हैं, लेकिन आठ बजे का समय उन पर जादू करता है, उसे तुम मजाक में नहीं ले सकते। वो वो समय के चक्र में फंसा हुआ है। अगर तुम समय के चक्र में फंसे रह गए तो बार बार एक ही काम को करते रहोगे, वो काम कोई रिजल्ट भी नहीं दे रहा। हम लोग ऐसे बहुत से लोगों को देखते हैं, बड़े क्रिएटिव हैं, थे जैसा समझ लो, है ना। मैं अब मैं किसका नाम लूं, यूट्यूब पर बहुत सारे लोग हैं, स्पीकर भी हैं, नॉन स्पीकर्स भी हैं, क्रिएटिव काम करने वाले भी हैं, वो उसी में फंसे हुए हैं। बदलाव ही इलाज है। तुम जितना सोच समझ कर बोलोगे उतना ही तुम्हारे मन पर बोझ कम होगा, समय ज्यादा होगा, है ना। जब कम बोलोगे, कम वादे करोगे, कम कस्में खाओगे, तो तुम्हारे पास समय ज्यादा होगा।
देखो, हो सकता है तुम मुझसे कहो, मैं एक साधारण सा लड़का हूँ, मेरे कुछ कहने से या ना कहने से किसी को क्या फ़र्क पड़ता है। लेकिन फ़र्क पड़ता है, तुम जो भी बोलते हो उससे तुम्हारा चरित्र निर्माण होता है। अगर तुम पहले बोलोगे कि मैं एक ईमानदार और मेहनती इंसान हूँ, तो ये बोलने की वजह से तुम ईमानदार और मेहनती इंसान बन जाओगे। बनाने वाले ने हमें सेल्फ प्रोग्रामिंग के लिए बनाया है, उसने हमें सेल्फ ट्रेनिंग के लिए बनाया है, उसने हमें शब्दों से चलने वाले ही बनाया है। लोग बातों से ही तो तुम्हारे दिमाग को कंट्रोल करते हैं, तुम्हारे नेता, तुम्हारे धर्म, तुम्हारे धर्म गुरु, एडवर्टाइजमेंट एजेंसीज वाले, सब शब्दों और तस्वीरों द्वारा ही तुम्हारे दिमाग को प्रोग्राम करना चाहते हैं, क्योंकि तुम हो ही एक प्रोग्रामिंग डिवाइस। तुमने देखा ना, कोई भी आदमी थोड़ा सा भी, चाहे वो गाना बजाने वाला हो, ढोलकी बजाने वाला हो, घुंघरू पहनकर नाचने वाला हो, है, वो थोड़ा सा हिट हो जाता है, वो थोड़ा लोग उसको सुनने लग पड़ते हैं, वो छाने लग पड़ता है, फिर वो राजनीतिक बातें करने लग पड़ता है, क्योंकि उस पर जादू छा जाता है, उस पर हिप्नोटिज्म छा जाता है, वो अलगाववाद वाली भाषा बोलता है, वो आतंकवादी वाली भाषा बोलता है, उसको लगता है कि मैं ही मैं हूं, अब सब कुछ मेरे मेरे शब्दों का जादू चल तो रहा है। देखो, असल में सेलिब्रिटी इतने बेवकूफ नहीं होते जितने उनके आसपास बैठकर खाने वाले जो चाहते हैं कि तुम कोई फ़िल्म बनाओ, गाना गाओ, ताकि मुझे कैमरा चलाने का मौका मिले, मेकअप करने का मौका मिले, है ना। <laughs> तो वो तो पागल बनाते ही हैं सबको कि भैया तू आजा, लगा दे फ़िल्म, अरे क्या हीरो बन जाएगा तू, चढ़ जाएगा। ऐसे लोग चढ़ा देते हैं किसी को। समय को समझो भाई, समय को। समय पर नहीं बोला जा सकता, शब्द पर बोला जा सकता है, शब्दों से समय को समझो। अब वो जो सेलिब्रिटी है, जो सिंगर है या एक्टर है, वो धीरे धीरे प्रोपेगेंडा करने लगता है, उसको समझ में आने लगता है कि अरे यहाँ तो जो भी दिखाओ। अच्छा, अभी आदि पुरुष फ़िल्म है जो, उसके उस उनके जो राइटर हैं मनोज मुंतशिर, है ना भाई, उनकी इंटरव्यू देखो, उस आदमी के चेहरे को देखो, वो हंस रहा है और हँसते हँसते कह रहा है कि जहाँ तुमने 300 अलग अलग रामायण स्वीकार कर ली है, मेरी रामायण को 301 बार समझ लो। मतलब वो अंदर से ये सोच रहा है कि इन लोगों को ये नहीं पता कि सब बातें ही होती हैं, पुराना भी जो तुम सोच रहे हो, जितना भी तुम्हारे दिमाग में नेहरू के बारे में, गांधी के बारे में, भगत सिंह के बारे में, आ, क्या बोलते हैं उसको, भीमराव अंबेडकर के बारे में और मुसलमानों के बारे में जो भी है वो कुछ भी नहीं हुआ, हम ही ने लिख लिख कर पागल बनाया है तुमको। अब ये उसको लग रहा है कि हम ये फॉर्मूला तो मैं समझ गया। ऐसे ये फॉर्मूले अक्सर अनपढ़ लोग दूर दूर बैठे बैठे वो यही सोच रहे होते हैं कि हमें बड़ी पॉलिटिक्स आती है, सिर्फ किसी बात पर अटके रहो, उस बात को रिपीट रिपीट बोलते रहो, लोग उस बात को यकीन करने लग पड़ते हैं, सच मानने लग पड़ते हैं और वो उसी का जादू चल जाता है। ऐसा कुछ नहीं होता।
और मैं तुम्हें यह भी बता दूँ कि 300 रामायणें कैसे हुई हैं, उसको बड़े गौर से सुनना, बड़े गौर से सुनना। 300 रामायणें ऐसे नहीं कि एक बंगाल में बैठा आदमी लिख रहा था उसी उसी महीने और उसी महीने एक बिहार में बैठा लिख रहा था और छह महीने बाद एक पंजाब में बैठा लिख रहा था, ऐसा नहीं है भाई साहब। 300 रामायण का मतलब है 300 बार रामायण रिपीट हुई है, बार बार। अगर तुम रामायण को गौर से पढ़ो, देखो मैं इस बात की नहीं कह रहा कि सच में रिपीट हुई है, लेकिन मैं बता रहा हूँ कि 300 रामायण का क्या मतलब। जब हम कहते हैं, मैं भी बड़ी बार कह चुका हूँ कि 300 अलग अलग रामायण है जिसमें थोड़ी थोड़ी थोड़े थोड़े फ़र्क हैं, ऐसे इतने बड़े फ़र्क नहीं है, बड़े छोटे छोटे फ़र्क हैं। वो 300 का मतलब है कि एक रामायण, देखो क्या हुआ था मैं तुम्हें बताता हूँ, दो घटनाएँ बताता हूँ। एक में क्या है, माँ सीता राम के पीछे पड़ गई कि मैं भी तुम्हारे साथ वनवास में जाऊँगी। तो राम कहते हैं कि नहीं नहीं, तुम वनवास मेरे साथ में नहीं जा सकती, मुझे वनवास मिला, मैं होकर आता हूँ, तुम रानी हो, घर में बैठो, मैं कोई बात नहीं, टाइम पास कर लो। तो सीता कहती है, आज तक जितनी भी रामायणें हुई हैं उन सब में सीता राम के साथ जाती रही है, इस बार क्यों नहीं जाऊँगी मैं? तो राम कन्विंस हो गए, कहते चलो। दूसरी घटना हम देखते हैं, ये दो ही पॉपुलर घटनाएँ हैं। दूसरी घटना हम देखते हैं कि जब राम की मृत्यु होनी थी, ठीक है ना, आखिरकार मरना तो सभी को पड़ता है, तो जो अपने यमराज हैं, मृत्यु के देवता हैं, वो राम को लेने आते थे, लेकिन हनुमान हमेशा वहाँ बैठे होते थे। हनुमान के होते हुए राम की मृत्यु कैसे हो सकती है, यानी मृत्यु आकर राम को कैसे लेकर जा सकती है? तो उन तक संदेशा पहुँचाया गया। राम ने क्या किया, अपनी अंगूठी उतारी और पाताल लोक में फेंक दी और हनुमान से कहा, जाओ वो मेरी अंगूठी उठा कर लाओ। तो हनुमान ने अपना साइज़ छोटा किया और उस छेद में चले गए अंगूठी उठाने के लिए। अंदर जाके देखा तो लाखों अंगूठियाँ पड़ी हुई थी, बहुत सारी अंगूठियाँ पड़ी हुई थी। <laughs> उन्होंने अंदर एक थे कोई देवता, जहाँ हर कहीं देवता होते हैं, उनसे पूछा इतनी अंगूठियाँ क्यों हैं? तो हनुमान को बताया गया कि हर बार हर बार राम ऐसे ही अपनी अंगूठी फेंकते हैं और हर बार तुम्हें आना पड़ता है ताकि वो पीछे से मृत्यु को प्राप्त हो सके। ठीक है, ज्यादा बात नहीं करते इस पर, आगे चलते हैं। समय समय दोहराता है खुद को, सबका सब वैसे का वैसा ही होता है। जो लोग मर जाते हैं वो अपनी इंफॉर्मेशन के साथ दोबारा पैदा होते हैं। इट्स नॉट पुनर्जन्म, बट खैर समझो बात को, <laughs> है ना, क्योंकि मैं ज्यादा डिटेल में जाऊँगा तो टॉपिक ही खो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि तुम लोग समझदार हो, इतना मैंने बोला हुआ है, इतना बोला हुआ है कि भाई तुम तुम्हें पता है मैं क्या बोल रहा हूँ।
यहाँ मैं बता रहा था, मनोज मुंतशिर जैसे लोग सोचते हैं कि पागल बनाने की टेक्निक है ये, और कुछ नहीं है, बातें हैं। उन्होंने भी बनाई थी, रामायण चिपका दी इनको, ये सोच रहे हैं सच है, झूठे लड़ रहे हैं, एक हम भी लिख देते हैं। ओवर कॉन्फिडेंस देख रहे हो? <laughs> पता नहीं वो जूते क्यों नहीं पड़े उसको, पता नहीं कैसे बच गया, कहीं ना कहीं से तो बच ही गया। खैर, बजाय दूसरों को कंट्रोल देने के तुम खुद को खुद ही प्रोग्राम करो। कोई धार्मिक नेता तुम्हें नहीं बताएगा कि तुम कौन हो, तुम्हारे पूर्वज कितने बड़े योद्धा थे, वो कैसे तलवार चलाते थे, वो कितने लोगों को मार देते थे, वो शेर थे, इसलिए तुम, है ना, अलग ही दुनिया में पैदा हुए, तुम्हारा खून ही अलग है, तुम्हारा ब्लड ग्रुप ही अलग है, तुम्हारी शान ही अलग है, तुम्हारे कीड़े ही अलग है। मतलब वो ऐसे बोलते रहते कि तुम अनोखे हो, अलग हो, हमारी जाति अलग है, हमारा धंधा ही अलग है। ये ऐसे लोग हैं मुंतशिर जैसे, क्योंकि इन्हें लगता है ये सब पागल हैं, इन्हें कुछ भी बोलो सिर्फ ये लोग शब्दों से चलेंगे। लेकिन पॉलिटिशियन जो होता है ना, देखो मैंने राजनेता से बात शुरू नहीं की, मैंने तुमसे क्या कहा, नाचने वाला, तबला बजाने वाला, गाने वाला, अक्सर ये लोग थोड़ा हिट होने के बाद थोड़े ये मुंतशिर जैसे <laughs> ना, मैं खैर किसी को बहुत मैं नापसंद नहीं करता हूँ, देखो ये मेरा नेचर है, मैं कभी किसी को बहुत नापसंद नहीं करता हूँ, मैं बस उनकी हरकतें देखता हूँ, कोई मेरे में कोई गुस्सा नहीं है, कोई उनके लिए नाराजगी नहीं है। अगर मेरी भाषा ज्यादा बुरी हो रही है तो मैं माफी चाहता हूँ। ओके, उनके शब्दों को अपने कानों में मत जाने दो, उनका जादू अपने दिमाग पर मत चलने दो, अपने शब्द खुद चुनो, तुम्हारे ऊपर तुम्हारा ही जादू चलना चाहिए।